सो गाइस, काफ़ी लोगों के ऐसे क्वेश्चंस आ रहे थे काफ़ी टाइम से, वो ये था कि अगर हमारी कार में 360 कैमरा नहीं है, अगर you know चारों तरफ कैमरा नहीं है, तो उसका क्या कोई सॉल्यूशन है क्या अवेलेबल। तो मैं भी एक ऐसा सॉल्यूशन तलाश कर रहा था
Got me upside down, spinning around you. I wanna taste the clouds, dance with the moon. I, you're from another planet. I've never felt like this. I don't know how I ever survived without it. I'm starry eyed.
और आपको ऑलरेडी पता है कि मैं अपने दोनों कार में स्मार्ट डैश कैमरा यूज करता हूं, जिससे जिसमें कि रिमोट मॉनिटरिंग फैसिलिटी है। तो उससे फ़ायदा ये है कि कभी भी किसी भी होटल पे रुकता हूं या किसी भी जगह पे जाता हूं, या मान लिया गाड़ी कहीं लगी है और मैं कहीं बाहर चला गया, तो अपने मोबाइल से मैं चारों तरफ का क्या एक्टिविटी है वो मैं मॉनिटर करता हूँ। तो वो उसको वो मैं काफ़ी टाइम से यूज कर रहा था। उसके बाद मैं ऑलरेडी हमारी जो कार है X U V seven double O का टॉप मॉडल ये है एक सेवन एल, तो उसके अंदर 360 कैमरा आते हैं, लेकिन उसके अंदर कुछ डिमेरिट्स भी होते हैं। डिमेरिट ये है कि वो कुछ कुछ टाइम का रिकॉर्ड करेगा, उसको आप निकालेंगे तो एक सिंगल फाइल में चारों का व्यू बन के आता है। मुझे चाहिए था कि चारों तरफ का अलग-अलग व्यू रिकॉर्ड हो बिल्कुल, ताकि मैं उसको अपने रिकॉर्डिंग के लिए भी इस्तेमाल करूं, अपने सेफ्टी के लिए भी। तो गाइस आज मैं ऐसा एक कैमरा, मैंने डैश कैमरा मंगवाया है जिसके अंदर बहुत सारे स्मार्टनेस है। You know आप ऐसा बोल सकते हैं कि ये एक्स्ट्रा स्मार्ट है। तो सबसे पहले मैं दिखाता हूँ, मैं पहले जो यूज़ करता था वो कौन सा डैश कैमरा है। तो ये डैश कैमरा है जो मैं पहले से यूज़ कर रहा हूँ 8 साल से ऑलमोस्ट। आप देख सकते हैं कि ये वही सेम कंपनी का है और इसका जो इसके अंदर जो है, इसके लिए काफ़ी सारे वीडियो हमारे चैनल पे भी अवेलेबल है, आप चाहें तो उसको भी देख सकते हैं, रेफर कर सकते हैं। एंड इसके साथ आता है ये, इसको अगर मैं आपको दिखाऊं तो ऊपर से इस तरह का आपको दिखता है पन्नी। एंड इसके सारे जो भी चीज़ें हैं इसका ऑलरेडी मैंने अनबॉक्सिंग वगैरह किया है, इसको ऑपरेशन वगैरह डिटेल्स चैनल पे अवेलेबल है, आप चाहें तो देख सकते हैं। अभी मैं फोकस करता हूं अपने इस न्यू वाले वेरिएंट जो कि यूनिक है, रख देता हूं। वैसे कॉस्ट वाइज अगर देखेंगे तो ये जो स्मार्ट मिरर है, एंड्रॉयड स्मार्ट मिरर, इसका दो के प्राइस के बराबर इसका ये एक है, लेकिन इसके साथ विशेष ही खासियत है। सबसे पहली चीज़ तो इसका एंड्रॉयड जो इसके अंदर आता है, ये एंड्रॉयड 8.1 आता है, इसके अंदर एंड्रॉयड 9 है, इसके अंदर जो है रैम और इंटरनल ये सब ज़्यादा है, तो काफ़ी सारे एनहांसमेंट है। सबसे पहले मैं आपको इसका अनबॉक्सिंग करके दिखाता हूँ कि इसके अंदर क्या-क्या चीज़ें हैं। तो गाइस इसके लिए ये इसके साथ पैकिंग है, ये जैसा आप देख पा रहे हैं, इसमें कुछ अलग नहीं है, ये बड़ा सा बॉक्स आता है, राइट। सब जगह देखेंगे तो यहाँ पे S R S absolute, S R S absolute वगैरह लिखा रहता है। एंड अभी मैंने इसको ऑलरेडी खोला हुआ है, इन साइड में कुछ नहीं है। ऊपर अगर टॉप पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिखेगा four camera record 360 degree mirror dash camera. तो इसके अंदर चार कैमरा आते हैं और एक टच स्क्रीन ये एलसीडी डिस्प्ले आता है। और इसके अंदर you know SIM card हो गया, इसके अंदर मेमोरी कार्ड हो गया, बहुत सारी फैसिलिटी है इसके अंदर, रिमोट मॉनिटरिंग फीचर काफ़ी सारे, यही सोच करके मैंने इसको खरीदा था। ओके, और अब इसको ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद अंदर जो दिखता है गाइस, ये इसका यूजर मैनुअल, राइट। तो जैसा आप देख सकते हैं four channel Android 9.0 car DVR English user manual manual. इसके अंदर ये सारे ऑपरेशन डिटेल्स हैं कि कैसे कैसे कनेक्ट होता है। पहले मैं आपको दिखाता हूँ इसके अंदर क्या-क्या चीज़ें हैं। तो जो you know अपना पुराना डैश कैमरा है जो मैं यूज करता हूँ वो फैसिलिटी इसके अंदर है, बट उसके साथ एड ऑन है। हटाने के बाद ये है एक्चुअल डिस्प्ले। इस बॉक्स को ओपन करते ही गाइस ये आपको दिखेगा एक 12 इंच का डिस्प्ले। इसका जो पन्नी वगैरह है इसको हटा लेते हैं। एंड ये अगर मैं आपको दिखाऊं तो सबसे पहले चीज़ आप इस पर नोटिस करेंगे कि स्क्रीन पे भी आ, ये स्क्रीन गार्ड लगा हुआ है। एंड यहाँ पे SRS ABSOLUTE का ये लोगो वगैरह है, विच इज़ गुड. पीछे साइड में देखेंगे तो यहाँ पे ये आपके माउंट्स वगैरह हैं जिससे कनेक्ट करना है, तो ये टिल्ट भी कर सकते हैं। और बैक साइड पे भी मैं देख पा रहा हूँ कि यहाँ पे लोगो लगा हुआ है, विच इज़ गुड. जेन्युइनिटी का ये है। ये हटा लिया, हटाने के बाद ये मैं इसको निकालूंगा और इसको साइड रखूंगा। निकल नहीं पाएगा क्या? ओ, तो ये जैसा आपने देखा कि इसके साथ ये एलसीडी डिस्प्ले टच स्क्रीन, इसको ऑन भी करेंगे। और इसके साथ जो वायर्स आते हैं वो आप देखिए कितने सारे वायर आते हैं। इसके साथ इनबिल्ट फ्यूज भी आता है। इसके अंदर चार चैनल का कैमरा अलग से, तो कैमरा भी शायद आया होगा। एंड इसके बाद काफ़ी सारे वायर हैं। ये सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। यहाँ पे जीपीएस का ये आप देख पा रहे हैं, राइट। अब मैं इसको रखता हूँ साइड। अब इसके बाद आपको दिखाता हूँ इस डब्बे के अंदर क्या है। तो डब्बे के अंदर एक डब्बा है, सबसे बड़ी बात तो ये है गाइस। एंड इसके ऊपर भी वही SRS ABSOLUTE, मैंने खोलने में ही फट गया था इसलिए ऐसा ये दिख रहा है, फ्रेश था। SRS ABSOLUTE वगैरह दिख रहा है। ओ माय गॉड, इसके बाद आप देखिए गाइस भर भर के इसके साथ कनेक्टिविटी है। तो डेफिनेटली इसके लिए high you know advance technical skills थोड़ा सा लगेगा। और इसके साथ कनेक्ट करने के लिए, ओ इसके अंदर सिम कार्ड वगैरह होल्डर है, तो ये कनेक्ट करने के लिए है। एंड uh, उसके बाद स्क्रू ड्राइवर भी दिया है एंड सिम एजेक्टर दिया है, सही है। ये सारी चीज़ें भी दिया है। इसके साथ एक ये कैमरा चिपकाने के लिए कहीं पे होगा एंड स्क्रू माउंट भी है। इसके बाद ये एक दिया है इसके अंदर गाइस जीपीएस।
जो हार्डवेयर जीपीएस है, इस, इससे फ़ायदा ये है कि कहीं पे भी आप इसको माउंट कर सकते हैं। जनरली इसको विंडशील्ड के पास लगाते हैं, उसके पीछे का रीज़न ये है कि इसको विजिबिलिटी दिखनी चाहिए, शीशे से you know आसमान दिखना चाहिए, तभी इसका कॉन्स्टलेशन काम करता है। ओके, और इसके बाद देखेंगे तो ये एक कैमरा हो गया, ये लग रहा है रिवर्स कैमरा है, ये एक रिवर्स कैमरा है। उसके बाद फिर देखेंगे एक हो गया, ये है दूसरा, ये भी कोई तो कैमरा है, दूसरा कैमरा। उसके बाद देखेंगे तो एक और है, ये तीसरा कैमरा। ओके, और इस, इन सब के साथ एक डबल साइडेड थ्री एम का टेप भी आता है। एंड ये है एक्सटेंशन वायर, शायद ये रिवर्स इसके लिए रहेगा, रिवर्स कैमरा में अटैचमेंट एक्सटेंशन है, एक्सटेंशन केबल आप कर सकते हैं। इसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ इसके अंदर। तो इसके अंदर अगर आप देखेंगे तो इधर क्या है भाई, यहाँ भी एक कैमरा है। तो ये है फ्रंट का कैमरा। इसका जो कंसोल है इसके अंदर फ्रंट कैमरा आप देखेंगे इसके अंदर नहीं है। तो इस, तो इसके लिए भी ऑप्शन ये है कि इसका जो कैमरा है टिल्टेबल है, किधर भी आप घुमा सकते हैं, 180 डिग्री आई थिंक 360 कितना है। उसके बाद इसको कहीं पे भी चिपका सकते हैं डैशबोर्ड पे। तो ये भी एक अच्छी चीज़ है। इसके साथ भी डबल साइडेड टेप वगैरह दिया है, विच इज़ गुड. अब इसके बाद इसके बाद अब इस, इसमें कुछ माउंट दिए हुए हैं, कैसे करके माउंट करना है। तो अभी तो फिलहाल मैं माउंट इस पे नहीं करूंगा, गाड़ी में करूंगा तो मैं आपको दिखाऊंगा, बट फिलहाल इसके फीचर्स अभी देखेंगे। इसके बाद मिलता है इसमें गाइस, ये क्या है, ये है माउंट। ओके, तो ये डैशबोर्ड पे चिपकेगा, डैशबोर्ड पे स्टिकी रहेगा, रीयूजेबल, वॉश करके भी गंदा हो जाए तो इसको वॉश भी किया जा सकता है, वॉश करके, और इसके ऊपर ये चिपक जाएगा बेसिकली। तो इसके देख पा रहे हैं स्क्रू से टाइट किया हुआ है। एंड इसके ऊपर जो है आप देख सकते हैं गाइस, ये है जो कि अपने हिसाब से इसका जो टच स्क्रीन है टिल्ट कर सकते हैं, और ये उसको टाइट करने के लिए ये है। तो इसको भी टाइट करेंगे अपन अभी। इसके बाद एक देखेंगे, एक ये भी है। तो ये सारे माउंटिंग के टेक्निक, आई थिंक इसके ऊपर ये जो रबड़ है ये चिपकेगा एंड ये इसके अंदर जाके चिपकेगा और ये डैशबोर्ड के अंदर, तो एक बड़ा सा सरफेस मिल जाएगा, ये हिलेगा नहीं, इसके लिए शायद दिया हुआ है। ठीक है, अभी फिलहाल मैं क्या करता हूँ, इसको कनेक्ट करता हूँ और इसके फीचर्स चेक करता हूँ। यहाँ पे मैं अगर आपको वायर दिखा पाऊँ तो इसमें देखेंगे कितने सारे वायर हैं, राइट। तो यहाँ पे देखेंगे ये जो चार वायर आपको दिख पा रहा है, ये चारों अलग-अलग कैमरा का है। इस पे मार्क भी किया हुआ है, चैनल वन एक चैनल का कैमरा है, उसके बाद ये चैनल थ्री, उसके बाद चैनल फोर और इसके बाद चैनल टू। तो चार कैमरा है इसके अंदर।
और इसमें कुछ वायर्स हैं। ये जो चैनल का इसमें वायर दिया हुआ है ना, इसका मतलब कि ये आपके टर्न इंडिकेटर के साथ कनेक्ट होगा, राइट। उससे फ़ायदा ये होगा कि जब आप गाड़ी टर्न करेंगे, सपोज राइट टर्न कर रहे हैं, तो फुल डिस्प्ले पे आपका वो राइट टर्न का कंप्लीट व्यू आएगा एंड रिकॉर्ड भी होगा। वैसे ही लेफ्ट करेंगे तो लेफ्ट वाला चैनल स्टार्ट होगा, फुल स्क्रीन आएगा। अपन इसको अभी टेस्ट करते हैं। सबसे पहले इसको मैं कनेक्ट करता हूँ सारे कैमरा को। इसको अंदर लॉक है तो अच्छे से इसको मैं लगा देता हूँ। ये जो कैमरा है, ये कैमरा को आप देख सकते हैं इस तरह से टिल्ट होता है। कितना भी आपको टिल्ट करना है आप उसको टिल्ट कर सकते हैं। ये देखिए इधर स्टार्ट हो गया, राइट। ये देखिए स्मार्ट रियर व्यू मिरर अपना स्टार्ट हो गया। मैं कनेक्शन थोड़ा सा बेटर कर देता हूँ, सप्लाई दे दिया। अब इसमें क्या आप देखेंगे, ये स्विच ऑन होगा, उसके बाद कुछ कुछ चीज़ें ऑटोमेटिक होगी। अभी मैंने क्या किया है, दो कैमरे को कनेक्ट किया है, ओके। तो ये इस तरह से चालू हो गया है गाइस, राइट। अब आप देख पा रहे हैं इसमें दो कैमरा का व्यू आ रहा है यहाँ पे, राइट।
Please insert SD card.
ओ, सबसे पहला काम इसमें करना पड़ेगा हमें एसडी कार्ड लगाना पड़ेगा।
Please insert SD card.
तो एक एसडी कार्ड उठाते हैं, अभी मेरे हाथ में चौंसठ जीबी का है,
No SIM, GPS is locating.
ओके। तो इसमें सिम कार्ड भी लगा सकते हैं और जीपीएस इसके साथ आया ही है, कहाँ पे लगेगा, ओके। तो अब अब जैसा आप देख सकते हैं गाइस, यहाँ पे सिम कार्ड लगता है और इसके बाद मेमोरी कार्ड लगता है। तो सिम कार्ड इसमें नॉर्मल साइज का ही लगता है। इसके बाद यहाँ पे आ, कुछ माइक वगैरह है आई थिंक। अब यहाँ से सेम इंटरफेस जो हमारा you know two channel का डैश कैमरा मैं अपने कार में यूज करता हूँ, सेम इंटरफेस इसके अंदर भी है। लेकिन फ़र्क सिर्फ इतना है कि ये जो you know three segment display है, एक पोर्शन में कुछ और, एक पोर्शन में कुछ और, एक पोर्शन में आपका रियर या आगे का व्यू दिखता है, एक व्यू दिखता है। इसमें चारों का व्यू एक साथ। अभी जैसा आप देख पा रहे हैं दो कैमरा का व्यू यहाँ पे आ रहा है, यहाँ पे एक पे मैं हाथ रखता हूँ, देखिए मेरा हाथ आ रहा है, दूसरे पर रखता हूँ तो यहाँ आ रहा है। अब मैं बाकी बचा दो कैमरा और कनेक्ट करता हूँ इसमें। ये थर्ड कनेक्ट किया, इसको इधर ही मुँह घुमा दिया। ये लास्ट एक और कैमरा है, इसको भी सभी में टेप दिया हुआ है डबल साइडेड, तो चिपकाने के लिए थ्री एम का टेप अच्छा है। ये भी लगाया मैंने। अब देखिए गाइस चारों कैमरा चालू हो गया है, यहाँ पे डिस्प्ले देख सकते हैं। ओके, इंटरफेस एग्जैक्टली सेम है, सेम लग रहा है। इसमें ये एफएम से है, मान लिया अगर अपनी गाड़ी में ब्लूटूथ नहीं है और पुरानी कार में अगर आप लगा रहे हैं तो ये एफएम के थ्रू इसका जो आवाज़ है, इसके अंदर यूट्यूब वगैरह जो भी चीज़ आप चला रहे हैं या तो कोई भी एप्लीकेशन, तो उसका आवाज़ आपकी गाड़ी में एफएम रेडियो के थ्रू जाता है। तो उसी के लिए ये ओपन वगैरह इंटरफेस है। इंटरफेस पूरा सेम है। ये जीपीएस है, गूगल मैप्स है, इसके अंदर और भी आप इंस्टॉल कर सकते हैं, जैसे आपका कोई भी मैप माई इंडिया हुआ, साइजिक हुआ, कोई भी कर सकते हैं। ड्राइविंग वीडियो यहाँ से देख सकते हैं, म्यूजिक सुन सकते हैं। ब्लूटूथ है, ब्लूटूथ से कनेक्ट करके आप अपने मोबाइल से कॉल वगैरह भी ये कर सकते हैं। इसमें आप देख सकते हैं A to D D P profile वगैरह काफ़ी प्रोफाइल है, तो आप अपने जो गाड़ी का ब्लूटूथ है उससे भी काफ़ी चीज़ें कंट्रोल कर सकते हैं जो जो इस इसके प्रोफाइल के अंदर आता है। उसके बाद ये वीडियो जो आपका रिकॉर्ड हुआ उसको प्ले करने के लिए वीडियो प्लेयर है। इसके बाद इसका सेटिंग, इसमें चलता हूँ होम पे और ड्राइविंग वीडियो पे। ड्राइविंग वीडियो देखेंगे तो ये चार व्यू आ रहा है, एक में आपका एडास भी आ रहा है, राइट। यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखेंगे तो एडास है, एडास को एडास का डिस्प्ले वगैरह इसमें अच्छी बात है। ओह स्वाइप है, स्वाइप है, ओ माय गॉड अच्छा है। तो टच रिस्पॉन्स भी बहुत ज़बरदस्त है, बहुत स्मूथ है, ऑसम। और ये आप देख पा रहे हैं यहाँ पे एडास के लाइनिंग वगैरह भी, यहाँ डिस्टेंस भी बोलता भी है इसके अंदर कि आपके आगे की कार कितना डिस्टेंस में है, you need to stop the car, और you know इसके अंदर और L D W F S करके और भी टेक्नोलॉजी है ADAS advance driver assistance system में, जो कि अगर आप किसी भी पार्किंग में खड़े हैं ज़्यादा टाइम और गाड़ी बंद करके मान लीजिए रेस्ट कर रहे हैं और गाड़ी अचानक से स्टार्ट हुई, आपको पता नहीं है, जब तक पीछे वाला हॉर्न ना बचाए तो ये बता देगा कि आपकी गाड़ी आगे की खुल चुकी है, तो आपको भी चलना चाहिए। ओके, तो ये सारी चीज़ें हैं, जिस स्क्रीन पे क्लिक करेंगे वहाँ उसका डिटेल ये आता है, तो विच इज़ ऑसम. और इसके बाद इसका सबसे बेस्ट जो फीचर और बताता हूँ, इसके अंदर जितना भी फैसिलिटी है, यूट्यूब वगैरह हुआ, मैं आपको इसके ऐप में जा कर के दिखाता हूँ। फिर से वापस गया और यहाँ पे ऐप्स में गया, ऐप्स में गया तो यहाँ पे आप देखेंगे ब्लूटूथ है, क्रोम है, फाइल्स है, एफएम स्टेशन वगैरह है। इसके बाद फिर मैप्स, गूगल मैप्स है, म्यूजिक है, प्ले स्टोर है। तो प्ले स्टोर है, यूट्यूब है, आप कोई भी एप्लीकेशन इसके अंदर इंस्टॉल कर सकते हैं अपने मर्जी के हिसाब से। ओके, अच्छी बात ये देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे आपका you know easy navigation button आ रहा है, यहाँ पे आपका आ रहा है जो आपका एप्लीकेशन स्क्रीन, एंड यहाँ पे राइट हैंड साइड पे आपको दिख पा रहा है चार का, ये पीछे नहीं जा रहा है बिकॉज सेफ्टी इज़ फर्स्ट प्रायोरिटी। लेकिन आप ब्लूटूथ, अगर आप यूट्यूब वगैरह चलाएंगे तो इतना स्क्रीन में आपको दिखेगा। अब इसका एक विशेष फीचर आपको बताता हूँ गाइस। अभी जैसे ये होम स्क्रीन है, राइट, गाड़ी चल रही है, लेट से मैं इसको, अ, मैं इसको कर देता हूँ ड्राइविंग वीडियो में। चार स्क्रीन आ रहा है, लेफ्ट राइट आगे पीछे। वो सीक्वेंस वो मैंने अभी कैमरा जैसे तैसे लगा दिया है, वो सही से लगाएंगे तो आपको प्रॉपर सीक्वेंस आता है। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, जैसा मैंने बताया कि इसके अंदर कुछ चैनल के वायर्स दिए हैं और वो मुझे भी नहीं पता कि वो किस लिए दिया। अब मैं बताता हूँ कि उसके साथ क्या खासियत है। अभी जैसे ये तीन वायर्स है, राइट, यहाँ पे देखेंगे एक वायर है चैनल थ्री लिखा हुआ है, एक वायर है चैनल टू लिखा हुआ है और एक वायर है चैनल फोर लिखा हुआ है और एक इनबिल्ट है। के बाद दिखेगा, अब मैं इसमें पावर देता हूँ,
Turn left.
ये देखिए ये लेफ्ट का है, ऑटोमेटिक जो है डिस्प्ले लेफ्ट साइड का आ गया, लेफ्ट साइड के कैमरा से फुल स्क्रीन में, और इसने बोला भी टर्न लेफ्ट। अब इसके बाद मैं क्या करूँगा, जैसे ये होम स्क्रीन भी अगर है ना तो दूसरा वाला, दूसरा पॉइंट निकालूंगा, दूसरे point, Okay, उस एसडी कार्ड को लगा के फॉर्मेट करना पड़ेगा।
Please insert SD card. Please insert SD card.
इसके बाद दूसरा डाला, ये देखिए reverse gear automatically,
In reverse gear. No SIM, GPS is locating.
Okay, GPS भी इसका लोकेट कर रहा है, मैंने जीपीएस तो कनेक्ट किया ही नहीं, जीपीएस तो यहाँ है हाथ में, इसको मैं अलग से कनेक्ट करूँगा। ओके, तो ये रिवर्स गियर जैसे ही आप देंगे रिवर्स का सप्लाई ऑन होगा और ये आपको पीछे का दिखेगा। और इसका अगर डायरेक्शन भी चेंज, बड़ा छोटा करना है डायरेक्शन को, गाइडलाइन को, वो भी कर सकते हैं। सही है, गुड गुड, सही, ऊपर नीचे, ऊपर नीचे भी कर सकते हैं, वेरी नाइस। अब इसके बाद वापस रिवर्स गियर हटा दिया। अब मैं तीसरा जो बचा, राइट सिग्नल, लेफ्ट सिग्नल दे दिया, रिवर्स गियर दे दिया, अब देंगे राइट सिग्नल। अब ये राइट सिग्नल का है, राइट टर्न इंडिकेटर से कनेक्ट हो जाएगा। अब इसको लगाएंगे, ये देखिए टर्न राइट भी बोल दिया और ये राइट साइड का पूरा डिस्प्ले आपका फुल स्क्रीन पे आ गया।
Turn right.
जैसे ही आपने सिग्नल हटाया, मतलब राइट का सिग्नल हटाया, मेन स्क्रीन पे आ गया। ओके, और इसके बाद मैं आपको बताता हूँ, इसमें एक जीपीएस आता है, तो ये जीपीएस को कहाँ कनेक्ट करेंगे, तो जीपीएस का कनेक्शन देखेंगे आप, यहाँ पे एक छोटू सा वायर के अंदर यहाँ पे है, ये दिया है, राइट, और ये पूरा असेंबली के अंदर ही है, इसके अंदर जीपीएस कनेक्ट हो जाएगा। जीपीएस का इसमें कनेक्ट कनेक्टर आप देख सकते हैं यहाँ पे दिया है, ये इसमें कनेक्ट होकर के आप इसको कहीं पे भी रख सकते हैं। ओके, मोबाइल एप्लीकेशन है जिसे मैं ये सामने आप देख पा रहे हैं डैश कैमरा है, जो फोर चैनल डैश कैमरा है। गाड़ी के चारों तरफ का लाइव व्यू आपके मोबाइल फ़ोन पे आता है। इसको ओपन किया हमने तो ये फर्स्ट स्क्रीन आपको दिख रहा है। ऊपर देख रहे हैं एफ, एफ मतलब फ्रंट। अब इसके बाद आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे जो एफ है इस पर क्लिक करना है।
क्लिक किया, ये बैक हो गया, तो ये बैक व्यू आ रहा है। ओके, सारे कैमरा जैसे तैसे रखा हुआ है, इसलिए आपको क्लियर व्यू नहीं आ रहा है। प्लस में कैमरा के ऊपर स्टिकर सभी में लगे हुए हैं। इसी तरह साइड का व्यू देखना है तो बी के जगह फिर दबाएंगे तो ये लेफ्ट का व्यू आ गया, लेफ्ट का कैमरा का व्यू आ गया लाइव। और ये फिर से दबाया तो राइट का। और ये जो है ये व्यू ज़रूरी नहीं है कि सेम नेटवर्क पे कनेक्टेड हो, कोई सेम वाईफाई हो, ऐसा कुछ ज़रूरी नहीं है। इसके अंदर सिम कार्ड लगता है, सिम कार्ड से ये दुनिया के किसी भी कोने से अपने मोबाइल में अपने गाड़ी के चारों तरफ क्या हो रहा है वो लाइव फुटेज देख सकते हैं, उसको रिकॉर्ड कर सकते हैं, राइट। अभी जैसे यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे वीडियो कैप्चर करेंगे तो रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो जाएगा। ये कहाँ सेव होगा? ये सेव होगा आपके फ़ोन के अंदर। यहाँ पे देखेंगे फ़ोन फाइल से, फ़ोन फाइल्स में जाकर के आप देख सकते हैं मैंने अभी रिकॉर्ड किया है कुछ, तो ये सारे यहाँ पे आकर के आप देख सकते हैं, इसका लोकेशन वगैरह भी देख सकते हैं। सो, इस तरह से आप देख सकते हैं गाइस कि कितने सारे इसके अंदर एकदम जाल जंजाल है। लेकिन इसको अगर फिक्स कर लेंगे, कैमरे का साइज जो है वो थोड़ा सा बड़ा ज़रूर है, लेकिन बहुत ही ज़्यादा बड़ा नहीं है, ये एक इंच के आसपास का है डेफिनेटली। इसके साथ जो मेमोरी कार्ड लगाते हैं, मेमोरी कार्ड इसमें रिकॉर्डिंग ऑन इनेबल करने के लिए लगाना मस्ट है। इवन जो मैं अभी डैश कैमरा यूज़ कर रहा हूँ, नॉर्मल टू चैनल का कैमरा, उसके अंदर भी बिना मेमोरी कार्ड के रिकॉर्डिंग इनेबल नहीं होगी। इंटरनल मेमोरी जो होता है वो एप्लीकेशन के लिए होता है या तो फिर स्नैपशॉट वगैरह लेने के लिए, रिमोट मॉनिटरिंग के लिए इस्तेमाल होता है। तो मेमोरी कार्ड लगाना ज़रूरी है, तो वो मैं अभी लगा करके फॉर्मेट करूँगा। उसके बाद इसके अंदर गूगल अकाउंट वगैरह कॉन्फ़िगर करके इसके अंदर जितने भी एप्लीकेशन है, व्हाट्सअप, टेलीग्राम, स्पॉटिफाई, नेटफ्लिक्स, यूट्यूब है ही, तो उसको अपडेट वगैरह करके उसके चला करके उसके बाद देखूंगा। और इसका फिर मैं एक लॉन्ग टर्म वीडियो बनाऊंगा और उसके बाद आ, मैं आपको बताऊंगा कि किस इसका कैसा लॉन्ग टर्म परफॉर्मेंस है। ओवरऑल ये एक you know set of items इसके साथ आते हैं जो मैं आपको दिखाना चाहता था कि काफ़ी लोगों के ऐसे क्वेरीज थे कि 360 कैमरा हमारे कार में नहीं है, अगर लगाना चाह रहे हैं तो क्या कुछ ऑप्शन अवेलेबल है। तो मैं उसी एंगल से मैं भी सोच रहा था कि मैं पुराने कार में भी ऐसा लगा लूँ, क्योंकि कभी-कभी ऐसी जगह ड्राइव करते हैं जहाँ पे सपोज जगह बहुत ही कम है, सकरा है, या तो हिल ड्राइव में गया था एक साल पहले, उसके भी सारे वीडियोस चैनल पे अवेलेबल है, तो वैसे लोकेशंस पे चारों तरफ का व्यू आता है तो काफ़ी you know easy to drive हो जाता है। तो गाइस ये था आज का एक छोटा सा you know unboxing का एक कहिए एक बेसिक सा वीडियो। इसके रिलेटेड कोई भी क्वेश्चंस हो तो आप चैनल पे डालिए, मैं कोशिश करूंगा आपको फुल्ली सेटिस्फाई करने का। मिलते हैं अगले इस एक और इंटरेस्टिंग वीडियो में। Till then see you, take care, bye bye.